हेलो दोस्तों, India के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ रही है कि India japan को सरपास कर लेगा 2030 तक। ये रिपोर्ट आपकी आईएचएस मार्केट ने पब्लिश की है। इसने बोला है कि India, जर्मनी, यूके और जापान को सरपास कर लेगा 2030 तक और एशिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा और वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट बन जाएगा इकोनॉमी। तो इसने क्या क्या इस रिपोर्ट में बोला है, इसने ये बोला है कि India की जो नॉमिनल जीडीपी 2.7 ट्रिलियन है वो 8.4 ट्रिलियन हो जाएगी 2030 तक। जो India का कंजप्शन एक्सपेंडिचर है वो भी डबल हो जाएगा, 1.5 ट्रिलियन से 3 ट्रिलियन तक हो जाएगा। और जो India का जो सबसे मेजर फैक्टर रहेगा ग्रोथ का वो large and fast growing middle class रहेगा। और इसने 2022 में India की जीडीपी 8.2% ग्रोथ प्रेडिक्ट की है और लास्ट ईयर कितनी थी, 7.3%। तो India की 2022 में जीडीपी बढ़ेगी, तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। और अभी कौन सी इकोनॉमी किस नंबर पर है ये भी देख लेते हैं। पहले पे यूएस है, दूसरे पे चाइना है, तीसरे पे जापान है, चौथे पे जर्मनी है, पाँचवें पे यूके है, India भी छठे पे। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। जो India की इकोनॉमी अभी कोरोना में 2 से 3 साल ढीली रही थी, 2 साल, तो वो 2022 में ग्रो भी करेगी और 2030 तक सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी हो जाएगी। तो दोस्तों इस न्यूज़ में इतना ही, धन्यवाद।